कि दोस्तों हमारे योटूचीब चैनल बियुड़ियल बिल्ड़िंग में अपका स्वागत है आज मैं अपना प्लान मीटर में बनाया हूँ किसे लोगों की डिमांड थी कि आप इसको मीटर मही बनाते हैं हैं ममलोग फिट में ही समझ पाते तो आज में ने मीटर में बनाने कोशिश की है तो यह हमारा प्लाट साइज है मीटर में यह प्लाट साइज हमारा मीटर में है 6,70 by 15,25 इसको मैं फिट में लिख दे रहा हूँ यह हमारा 22 फिट by 50 फिट का है तो दोस्तो यह काफी बढ़िया प्लान है विट कार पारिकिंग लां 22-50 फिट में 100 स्वाइब प्लाट है यह हमारा पूरा देखेगा तो आपको समझ में आएगा इसमें डेटेल में बताता हूं आपको तो हमारे वीडियो देखने इस पहले आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें अपने वैल आइकान आन करें जिससे हमारा जो नवे वीडियो आते हैं उसका नोटिफिकेसन आपको मिलता रहे और अगर आपको कोई प्लाट आपको साइज या इससे डिफर करता है तो वह आप हमसे बनवाना चाहते है मैप तो हमसे संपर्ग भी कर सकते हैं हम आलाइन वर्क भी करते हैं आए पहले इसको देखते हैं 22 बाइस बाइस पचास फिट मीटर में कहें तो 670 बाइस पंदरा पार्किंग यह पहले आया हमारा कार पार्किंग आ गया कार पार्किंग के साइज है तीन मीटर चार असी बाइस दस फिट बाइस सोला फिट का आपका कार पार्किंग हो गया यहां पर इसी से लगा हुआ दिखे यह चार फिट का आपका इसको मीटर में कहें तो 25 मीटर वाइट यह आपका फ्रंट लान हो गया यह गेट आई आपका अब जब आप कार पार्किंग कार खड़ी करेंगे तो पहले यहां सेंट एक ठोटा समयने बरामदा दिया है इससे लुग बढ़िया आएगा घर का आपका इसका साइज है एक एक कैस मल्टिप्लाइब बाई 1.32 मल्लब अगर फिट में कहें मैं इसलिए फिट में बताता जा रहा हूं जिसे आपको समयने मसा नहीं रही चार फिट बाई साड़े चार फिट कर यह आपका प्रामदा आगया इससे आगे बढ़ते हैं तो यह आपका इसका साइज होगा फिट में 10 फिट बाई 14 फिट का आपका यह ड्रैंग रूम बने गया इसी से लगा हुआ देखिए यह आपका टायलेट आगया आका टायलेट का साइज है एकहसी इसे छे चार नहीं की ठीक है इसका दरौजी यहां लग यहां से आपने ड्रैंग रूम में त्रीकों इसके वंत्री लेटर के यह विद्वी पंड़ा लगा हुआ और यहां से हमने देखे इस टेर आपका अपकिया है और गहुर करिए को यह फला ये ऊपका इस कारपार्किलियक ऊपर फ़ड़की कि निकल जाए गए यह अब हो गया उत्ता सा ब्राम्दा यह भी बन जाए 내일яться ऑग रांड 아닌 तो आपको यह त्री पॉइंट जीरो वन पॉल्टिप्लाइबाइब थ्री पॉइंट बलब यह दस बाई करेब आपका पड़ेगा बारा फिट चार इंच का पड़ेगा लगभगी है आपका यह बेट्रूम आया इसका दर्वाजा यहां लगया बुंडू यहां लगया चुकि सामने यह मै वन मीटर बाई यह बाई यह बैए इसी से लगा हुआ चूकि इस टैलेट को रोशनी चाहिए इससे लगा हुआ आपका यह कोट या आड आ गिया इसको टीयर्ज भी कहते हैं यह आ गया इसका साइज है 188 0.90 पर अब 6.9 इंच बैए तीन फिट का आपका उटेस आएगा तो पूरी रोषनी इसको मिलेगी इधर भी किचन को इस बेडरूम को सबको रोषनी इससे मिलती रहेगी अब जब आगे वड़ते हैं तो यह आपकी आगे लाबी यहां पर लाबी आगे लाबी का साइज है 3 मीटर दो दसमेलोग दस यह आपकी लाबी हो गई छोटा से डाइनिंग भी आप रख सकते हैं आप इससरे इसको रोषनी लाबी को यहां से मिल जाईए लाबी से लगा हुआ आपका ये आगिया किचन किचन का साइज है तीन मिटर भाई एक असी बलब दस भाई छेक आपका किचन आगिया ये डोर बिंडो अगर आप डोर बिंडो ना भी लगाना चाहें तो बढ़ियां खुला किचन भी रख सकते हैं बहुत अच्छा लगेगा यहाँ पर आप अपनी सुद्धान उसार इसको बदल भी सकते हैं और इसी से लगा हुआ लाबिस लगा हुआ आपका ये दूसरा बेडरूम आगिया इस बेडरूम का साइज है त्री देस्वन जीरू वन मिल्टिप्लाई भई 370 यह आगिया अगर आप उपर बनाना चाहें तो यहाँ से इसको आप करेंगे यहाँ आएंगे फिर आपका सीम सारा प्रिक्ल रिपीट हो जाएगा ठीक अब इसके पाड़ डिटेल में आप देखिए यहाँ पर दे दे रहा हूं इसका प्लाट साइज जिसका हो गया आपका प्लाट एरिया हो गया आपका ज्यारा सो स्क्वाइर फिट मीटर में कहेंगे तो यह आपका हो गया एक सुद्दो स्क्वाइर मीटर का आपका हो गया यह आपका है टू बीच की प्लान बिद कार पार्किंग एंड लाग तो दोस्तों मारा वीडियो अगर पसंद आए लाइक करिए कमेंट करिए शेयर जरू करें पने दोस्तों को जिसे हर आदमी इसका लाब उठा सके नक्सक्या जन्नवा कर दोस्तों मारा वीडिके स्क्राओी आपका है टू उलेजर कमेंट कर लाद करें दोस्तों कर दोस्तों क violation कर दोस्तों मारा वीडियो ओगर वांव स सक्राइक का लाग